जय माता दी। मैं आचार्य आशीष सेमवाल आपका स्वागत करता हूं। एस्ट्रोकाल 2024 में कुंभ राशि के जीवन में क्या परिवर्तन होने वाले, इन पर मैं चर्चा करने वाला हूं। आपकी राशि से देवगुरु बृहस्पति का जो परिवर्तन है वो दो बार परिवर्तन होगा। अभी तो देवगुरु बृहस्पति आपकी राशि से तृतीय भवन में बैठे हुए हैं और 1 मई 2024 के बाद वो आपके सुख भवन में चले जाएंगे। आपकी राशि कुंभ राशि में ही शनि ग्रह विराजमान है। आपके ऊपर शनि की मध्य की शनि की साढ़े साती चल रही है और आपकी राशि से द्वितीय भवन में राहु ग्रह विराजमान है और अष्टम भवन में केतु ग्रह विराजमान है। आपके सबसे बड़ी जो परिवर्तन होगा वो कैरियर को लेकर होगा 2024 में कुंभ राशि वालों को। मैं आपको समझाऊं कैसे कैरियर को लेकर बड़ा परिवर्तन होगा, व्यापार, रोजगार, नौकरियों को लेकर 2024 में बड़ा परिवर्तन होगा। इसको समझने के लिए देखिए, आपकी राशि से जो कुंभ राशि में शनि ग्रह विराजमान है, इनकी भी दसम दृष्टि जो है आपके कार्यस्थल पर पड़ती है और राहु ग्रह की भी जो नवम दृष्टि है वो आपके दसम भाव में पड़ती है, कार्यस्थल पर पड़ती है, कैरियर के भवन पर पड़ती है। और देवगुरु बृहस्पति की भी जो दृष्टियां हैं वो आपके दसम भवन पर पड़ती है। तो इसलिए आपके 2024 में कैरियर को लेकर बड़ा परिवर्तन होगा। जो भी समस्याएं रहीं, जो भी परेशानियां रहीं, नौकरियां नहीं मिल रही हैं या आप नौकरी चाहते हैं तो 2024 में अच्छी नौकरी मिलने का योग बन रहा हुआ है। सरकारी डिपार्टमेंट में भी आपको नौकरी मिलने के पूर्ण योग बने हुए हैं कुंभ राशि वालों के लिए। और व्यापार रोजगार में भी उन्नति के योग 2024 में बने हुए हैं, क्योंकि शनि के साढ़े साते भी आपके ऊपर मध्य की है। जो आपने साधनाएं की, जो उपासनाएं की, शनि ग्रह दसम भाव में बहुत अच्छा फल देते हैं, क्योंकि ये काल पुरुष का कर्म का भाव है और कर्म के देवता हैं भगवान शनि। शनि ग्रह कर्म का फल देते हैं। जो व्यक्ति कर्म ज़्यादा करता है, कर्म पर विश्वास करता है, कर्म करता लगा रहता है, चाहे दुख आए सुख आए, लेकिन अपने कर्म को नहीं छोड़ना, अपनी साधनाओं को नहीं छोड़ना, ऐसे व्यक्ति को शनि ग्रह छप्पर फाड़ के देते हैं। और 2024 में कुंभ राशि वालों के जीवन में करियर को लेकर बड़ा परिवर्तन होने वाला है। जो भी समस्याएं हैं, मान सम्मान प्रतिष्ठा, राजनीति क्षेत्र में आपके जनता से जुड़े जो रोजगार है, इनमें सब में आपको सफलता मिलने वाली है। सीनियर जूनियर से भी आपको सम्मान मिलेगा अगर आप वाद विवाद न करें तो। आपने वाद विवाद से बचना है, क्योंकि कुंभ राशि वाले थोड़ा सी अपनी चलाने वाले भी थोड़े होते हैं, हटी होते हैं, जो करना है वो काम करना ही है, दूसरे के कहना नहीं मानते हैं, अपनी तैयारी फुल करते हैं। तो इसलिए थोड़ा अपना थोड़ा वाद विवाद से आपने कुंभ राशि वालों ने बचना है और कर्म पे ध्यान देना। कर्म करेंगे, जितना आप पसीना बहाएंगे, जितना हाथों से मेहनत करेंगे, दिमाग से जितना मेहनत करेंगे, तो वो आपके लिए सफलता 2024 में दिखेगी आपको। क्योंकि राहु ग्रह की दृष्टि भी, नवम दृष्टि भी द्वितीय भाव से कैरियर के भवन पर पड़ती है और राहु ग्रह दशम भाव में अच्छा फल देते, अचानक ग्रोथ होने का योग भी 2024 में आपका बनेगा। राहु ग्रह अचानक धन संपदा की वृद्धि करेंगे, क्योंकि राहु ग्रह जो है आपके धन त्रिकोण के तीनों भवनों पर यहाँ से फर्क डालते हैं।
राहु ग्रह आपके द्वितीय भवन में बैठ कर के आपके छठे भवन को देखते हैं, रोज कर्जे के भवन को देखते हैं, साथ में शत्रु के भवन को देखते हैं, साथ में यहाँ आपके रोग का भवन भी है और ये जो है धन त्रिकोण का द्वितीय भवन है। और तीसरा जो भवन धन त्रिकोण का तीसरा जो भवन है वो दसम भवन है। तो दसम भवन पर भी यहाँ पर राहु ग्रह की नवम दृष्टि पड़ती और स्वयं राहु ग्रह धन भाव में बैठे हुए हैं, तो राहु ग्रह आपके धन के ऊपर बैठे हुए हैं। समझ लीजिए आप, जो भी धन में समस्याएं आ रही, जो भी रुकावटें आ रही, वो सब कारण है राहु ग्रह का। लेकिन राहु ग्रह जिसको देते हैं तो ऐसा देते हैं कि बोरियां भर भर के रुपया देते हैं। तो धन को लेकर जो भी समस्याएं होंगी, समस्याएं कहीं ना कहीं आपकी पूरी होती हुई दिखेंगी, लेकिन आपकी इच्छाएं धन को लेकर के अधिक बढ़ेंगी। तो राहु ग्रह हवा है, राहु ग्रह भूत है, राहु ग्रह छाया है। तो राहु ग्रह की जो छाया है धन भाव पर होने से आपके धन के लिए उतावले होंगे, मुझे पैसा मिलना चाहिए, मुझे इतना पैसा मिलना चाहिए, मुझे मेरे पास इतनी संपदा होनी चाहिए। ये लालसा आपके अंदर कुंभ राशि वालों के जीवन में 2024 में बनी रहेगी और आपके पास धन आता भी रहेगा। अचानक धन पैसा आएगा, कर्जा भी कम होगा। साथ में स्वास्थ्य को लेकर जो परेशानियां होंगी धीरे धीरे कम होंगी आपकी। कहीं ना कहीं 2024 में स्वास्थ्य को लेकर भी कुंभ राशि वालों की समस्याएं दिख रही हैं, क्यों राहु ग्रह की जो दृष्टियां हैं वो आपके छठे भवन पर भी है और आपके अष्टम भवन पर, आयु भवन पर भी है और रोग भवन पर भी है। और देवगुरु बृहस्पति की भी जो दृष्टियां होंगी 1 मई 2024 के बाद वो अष्टम पर पड़ेगी। तो स्वास्थ्य को लेकर धीरे धीरे आपकी समस्याएं सॉल्व होंगी स्वास्थ्य के, लेकिन स्वास्थ्य को लेकर भी आपको 2024 में सचेत होने की जरूरत है। खान पान पे कंट्रोल करना, आपने अपने मित्रों के साथ, दोस्तों के साथ अपनी आदतें खराब नहीं करनी है। आपने ऐसे व्यंजन नहीं खाने, ऐसे नशीले पदार्थ नहीं का सेवन नहीं करना, क्यों राहु ग्रह वाणी के भवन में साथ साथ खाने पीने के भवन में भी बैठे, वो धन का भवन है, कुटुंब का भवन है। कुटुंब में कलेश पैदा कर सकते हैं और धन के लिए कलेश पैदा कर सकते हैं और ईगो के कारण आप ऐसा चीज खा जाएंगे जिससे आपको परेशानियां भी हो सकती है। इसलिए आपने अपने ईगो को दूर रखना है और राहु का कहना बिल्कुल नहीं माना है। आपने कर्म करते जाना है, धर्म का साथ देता जाना है और पाठ पूजा आपने अवश्य 2024 में करनी है। कहीं ना कहीं आपके लिए कुछ अच्छा है, कुछ थोड़ा चिंताजनक भी है। और देवगुरु बृहस्पति का जो योग है वो आपके जो ये तृतीय भवन है, ये भवन जो माना जाता है कामनाओं की पूर्ति का भवन है।
ये काम त्रिकोण माना जाता है। ये यहाँ से आपके सप्तम को भी देखते हैं। अगर आपका विवाह नहीं हुआ है तो विवाह का योग भी बनाएंगे 1 मई 2024 से पहले, और आपकी कामनाओं की पूर्ति करेंगे। जो व्यापार रोजगार में जितना आप चाहते हैं कि मुझे मिलना चाहिए, मेरे पास इतना संपदा होनी चाहिए, दाम्पत्य जीवन में भी मधुरता लाएंगे। कहीं ना कहीं जो कलेश पहले ज़्यादा था, क्यों राहु और तृतीय भवन में थे, यहाँ से दृष्टि पड़ रही थी आपके सप्तम पर, तो व्यापार में भी परेशानियां थी और साथ में दाम्पत्य जीवन में भी परेशानियां थी। शनि ग्रह तो देख रहे हैं आपके सप्तम को, लेकिन कहीं ना कहीं मेरे हिसाब से देवगुरु बृहस्पति जहाँ दृष्टि डालते हैं वो अमृतमयी दृष्टि से देखते हैं, और आपके सप्तम को देखेंगे तो व्यापार बढ़िया चलेगा आपका, और साथ में दाम्पत्य जीवन में जो भी दिक्कतें हुई, चाहे डिवोर्स की समस्या है, चाहे मतभेद की स्थितियां हैं, वो कहीं ना कहीं सॉल्व होती हुई नजर आएंगी आपकी। और 1 मई 2024 के बाद देवगुरु बृहस्पति आपके सुख भवन में जाएंगे। ये है मोक्ष का भवन भी कहते हैं, कामनाओं का भवन भी कहते हैं इसको। कामनाओं की पूर्ति होगी आपकी, सुखों की वृद्धि होगी, पारिवारिक कलेश समाप्त होंगे। देवगुरु बृहस्पति आपके स्वास्थ्य में भी सुधार लाएंगे। आप किसी बड़ी से बड़ी मुसीबत में फंसे हुए होंगे, उस समय वहां सर निक-, वहां से निकाल करके देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि वालों को लाएंगे। कोशिश करेंगे पूरी, जो आपने धर्म किया है, आपकी राशि में शनि ग्रह बैठे हुए हैं, आपकी गति तो थोड़ा कम होगी, लेकिन गति कर्म करते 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 आपकी गति बहुत तीव्र हो जाएगी अगर आप कर्म में विश्वास करते हैं। और देवगुरु बृहस्पति मुसीबतों से, संकटों से आपको बचाएंगे, क्योंकि ये धर्म के ग्रह हैं। देवगुरु बृहस्पति का जो आ, सप्तम दृष्टि है वो कैरियर भवन पड़ेगी 1 मई 2024 के बाद, और नौकरियों की बहार 2024 में आपके लिए बनेगी। 1 मई 2024 के बाद तो बहुत अच्छी स्थिति आपके रोजगार, व्यवसाय और कैरियर में आएगी, नौकरियों की बहार होगी। सरकारी क्षेत्रों में भी आप अप्लाई कर सकते हैं, इंटरव्यू जहां भी होंगे आपके बहुत अच्छे होंगे। चाहे विदेश जाना चाहते हैं आप, 1 मई 2024 के बाद विदेश के दरवाजे भी खुल रहे हैं, नौकरियों के लिए विदेश भी जा सकते हैं। विदेश से जुड़े हुए रोजगारों में भी आपको लाभ दिखेगा 1 मई 2024 के बाद, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की नवम दृष्टि आपके व्यय भवन पर पड़ती है, 12वें भवन पर पड़ेगी। और जो अनावश्यक खर्चा है, जो झंझटे हैं, रोग पे पैसा जा रहा है, कला कलेश पे पैसा जा रहा है, कोर्ट कचहरी में पैसा जा रहा है, कुंभ राशि वालों का 2024 में 1 मई 2024 के बाद वो पैसा कहीं ना कहीं देवगुरु बृहस्पति आपका रोकेंगे, अनावश्यक खर्चा रोकेंगे और अच्छे कामों में आपका पैसा लगाएंगे। आप मकान खरीदेंगे, भूमि भवन प्रॉपर्टी खरीदेंगे, वाहन खरीदेंगे, सुख संपदा आपकी बढ़ेगी 1 मई 2024 के बाद।
और इससे पहले भी देवगुरु बृहस्पति जो है भाग्य पर दृष्टि होने से भाग्य का साथ मिलेगा आपको और लाभ के अवसर। आप चाहें तो 2024 में कुछ ना कुछ कारोबार के साथ दूसरा काम भी कर सकते हैं। 2024 आपके लिए बहुत श्रेष्ठ कर है, लेकिन उपाय साधनाएं आपने करनी ही करनी है। मैं सबसे बड़ा तो आपको बोलूं, कैरियर को लेकर के 2024 में आपकी उथल पुथल होगी। जो लोगों की दशाएं अच्छी होंगी, जिनकी पोजीशन बहुत अच्छी है, जो साधनाएं करते हैं, नित्य शनिवार के दिन हनुमान जी के दर्शन करते हैं, हनुमान चालीसा सुंदरकांड का पाठ करते हैं, शनिदेव का दान पुण्य करते हैं, साथ में मंगलवार के दिन हनुमान की उपासना करते हैं, माँ भगवती की सेवा करते हैं और शंकर भगवान के 2024 में जो सबसे बड़ा उपाय मैं आपको बताऊं, शंकर भगवान की उपासना 108 नाम आपने शंकर भगवान जी के पाठ करें, 108 नामों का पाठ आप करेंगे तो आपके लिए बहुत श्रेष्ठ कर रहेगा 2024। नित्य आपने आपका संकल्प ले लीजिए और 108 नाम जो है भगवान शंकर के उनका पाठ करेंगे तो बहुत मंगल आपके लिए रहेगा, हर तरफ से आपके लिए बढ़िया। और विद्यार्थियों के लिए 2024 बहुत उत्तम रहेगा। शिक्षा क्षेत्र में आप कुछ सफलता प्राप्त करेंगे, आपके लिए पेपरों में भी अच्छे नंबर आने के योग बनते। उच्च शिक्षा के लिए बहुत बड़ा बढ़िया है। पढ़ाई लिखाई के लिए 2024 में बाहर जाना चाहते हैं, विदेश जाना चाहते हैं तो आपके लिए वो योग भी बहुत अच्छा बना हुआ है आपके लिए। और 2024 में विवाह का योग भी कुंभ राशि वालों का बना हुआ है। और ज्ञान की वृद्धि होगी, पढ़ने लिखने में रुचि बढ़ेगी, अध्ययन करने का मन करेगा, साधना करने का मन करेगा, साथ में तीर्थों के दर्शन करने का मन करेगा और देव यात्रा भी करनी चाहिए। 2024 में योग भी है और तीर्थों में जाकर स्नान आप अवश्य करें, क्योंकि आपके ऊपर शनि की साढ़े साती है। तभी गंगा हरिद्वार जाएं, वहां डुबकी लगाएं, जहां भी तीर्थ हैं आपके स्नान घाट हैं वहां पर जाकर आप डुबकी जरूर लगाएं। 2024 में कुंभ राशि वालों के लिए बहुत अच्छा कुछ बातें रहने वाली है। प्रिय दर्शकों, अगर आप अपनी जन्म पत्री के आधार पर जानना चाहते हैं 2024 में आपके लिए जन्म पत्र के आधार पर कि आपके लिए कैसा रहेगा 2024, नीचे अपॉइंटमेंट नंबर चल रहे हैं, इन नंबरों पर संपर्क है, आप अपने जन्म पत्रिका विश्लेषण करा सकते हैं। क्योंकि आपके लग्नेश कहाँ है, सुकेश कहाँ है, पंचमेश कहाँ है, ज्ञानेश कहाँ है, भाग्येश कहाँ है, लाभेश कहाँ है, दशमेश कहाँ है, ये देखना है। और कितनी डिग्री में है, कैसी अवस्था में अस्त हैं या मृत हैं या युवा के ग्रह हैं, कौन से आपने रत्न धारण करने चाहिए जिससे आपकी उन्नति हो। तो ये देखने के दशाएं क्या चल रही हैं, सूक्ष्म अंतर अंतर प्रत्यंतर दशाएं, प्राण दशाएं क्या आपके ऊपर चल रही हैं, इसको आप विशेष पूरा जानना चाहते हैं तो आप संपर्क करें। अभी के लिए मुझे अनुमति दीजिए। नमस्कार, जय माता दी।